नमस्कार दोस्तों, आज के इस प्रोग्राम में हमारे और आपके खास मेहमान हैं जाने माने प्लेबैक सिंगर Sonu Nigam. आपसे बातचीत की है ममता सिंह ने।
सोनू जी, तो ये बताइए कि इतनी ऊर्जा आप में कहाँ से आती है एक साथ?
Thank you very much. मैं बहुत ज़्यादा सकारात्मक प्रवृत्ति का आदमी हूँ, मैं पॉजिटिव बहुत सोचता हूँ और इसीलिए मैं कभी भी खाली नहीं बैठ सकता या मैं सुस्त नहीं बैठ सकता। तो मैं काम क्योंकि मैं ज़्यादा करता हूँ, उसकी वजह से मेरे दिमाग जो है वो हमेशा तत्पर रहता है और चलता रहता है। तो नई नई आइडियाज़ आती रहती हैं और बस इसी इसी के चलते जिसे आप ऊर्जा कहते हैं वो दिखता है हुआ शायद, क्योंकि मैं तत्पर रहता हूँ हमेशा कुछ ना कुछ करने के लिए।
कहीं ऐसा तो नहीं आपका रुझान पूरी तरह से एक्टिंग की ओर हो जाए?
वैसे भी अभिनय के लिए मुझे पूरा वक्त नहीं देना, क्योंकि गायन मेरी ज़िंदगी का एक बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण पहलू है। दोनों के साथ में मैं चलूँगा, बिठाऊंगा बिल्कुल।
तालमेल बिठाएंगे दोनों के साथ। अच्छा सोनू जी, आपके करियर और गीतों की बातें तो हम करेंगे, बहुत सारी बातें हमें करनी है, लेकिन फिलहाल जरा हम चलते हैं फ्लैशबैक में आपके बचपन की ओर। कैसा था आपका बचपन? कितने शरारती थे आप?
मेरी मम्मी के अनुसार मैं शरारती था, पर मेरे अनुसार मैं बहुत शरारती होने के बावजूद भी डिस्ट्रक्टिव नहीं था।
नहीं <laughs> कहीं छुपा तो नहीं रहे अपनी शरारतें?
मैं
<laughs>
नहीं, मैं बताऊं आपको, मैं थोड़ा बहुत डिस्ट्रक्शन में विश्वास रखता था। जैसे कहीं पर किसी की शादी में गया या किसी शो में गया, कॉन्सर्ट में गया, जब भी किसी के प्रोग्राम्स करते थे, शादियों के शो करते थे जो भी, तो शो खत्म होने के बाद में वहाँ की कुर्सियों को मैं गिराता था अपने पैरों से लात लात मार मार के।
जी
इतने लेवल तक मैं डिस्ट्रक्टिव था बस। लेकिन लोगों को बिना बात के मारना, किसी के सर फाड़ देना, ऐसी कभी गलतियां नहीं की मैंने। और इमोशनल था, सेंटिमेंटल था बचपन से बहुत। कोई मुझे ओए भी बोलते तो मुझे हर्ट होता था कि ओए कैसे बोल दिया मुझे। तो ये सब बातें आहिस्ता आहिस्ता मैं समझा कि कैसे you have to let go of things, ज़्यादा दिल में नहीं रखनी चाहिए बातें, वो अपने आप को ही परेशान करती है फिर ऐसी बातें। बहुत कीन इंक्विजिटिव चाइल्ड था, सब कुछ जानने की मंशा रखता था हर चीज़ के बारे में। पढ़ाई में स्कूल में टॉपर था मैं, और खेल में भी काफ़ी अच्छा रहा मैं।
जी, मतलब पढ़ाई में भी अच्छे थे आप?
तो दसवीं तक मैं टॉपर था।
जी।
उसके बाद से फिर मेरा ध्यान गाने पर जब ज़्यादा चला गया तो मुझे लगा कि मुझे एवरेज लेना है। तो उसके बाद भी फिर मैं डिस्टिंक्शन से पास तो हुआ ही था, पचहत्तर परसेंट के करीब आया था। अच्छा,
तो आप क्या सोचते थे कि आप एक गायक बनेंगे उस समय जब पढ़ाई किया करते थे? बड़े होकर क्या बनना चाहते थे?
कई तरह की मेरी इच्छाएं थी। जब मैं बहुत छोटा था तो मुझे साइंटिस्ट बनने की इच्छा थी काफ़ी समय तक। उसके बाद फिर I F S या आई ए एस में जाने की मेरी इच्छा थी, क्योंकि मेरा जी के अच्छा था काफ़ी उन दिनों के हिसाब से। फिर गाना तो मेरे साथ में हमेशा चल ही रहा था, तो मैंने सोचा कि पार्श्व गायन भी करूँगा।
दसवीं के बाद जब मैंने कंपटीशन जीतने शुरू किए दिल्ली में, तब मुझे लगा कि मुझे गायन को गंभीरता से लेना है। बस फिर बारहवीं के बाद सीधा बॉम्बे आ गया, पूरे एम्बिशन लिए कि गायक बनूंगा।
अच्छा सोनू जी, तो ये बताइए कि गाने की लौ आपको कैसी लगी?
मेरे पिताजी श्री अगम कुमार निगम और मेरी माताजी शोभा निगम, दोनों बहुत ही बढ़िया गाते हैं।
जी
पिताजी मेरे हालांकि आगरा में पैदा हुए, फरीदाबाद में पले बढ़े, बम्बई में उन्होंने गाना जो है प्रोफेशनली शुरू किया। मेरी मम्मी बम्बई की ही पली बढ़ी हैं, हालांकि वो गढ़वाली हैं। तो दोनों का प्यार बम्बई में हुआ और उसके बाद शादी के बाद में वो लोग फरीदाबाद में आके दो साल रहे, जहाँ मैं पैदा हुआ। फिर हम दिल्ली में चले आए। तो दिल्ली में जब पापा शो करते थे, मम्मी भी शो करती थी, तब मैं बचपन में उनको देखते देखते ही होश में आया। तो जब होश संभाला तो गायन चल ही रहा था घर में। तो वैसे भी मैं इंक्विजिटिव चाइल्ड था, जैसे मैंने आपको कहा, तो मुझे भी इच्छा जगी कि मैं भी गाऊं। तो बिना उनके इंस्पिरेशन के ही मैं साढ़े तीन चार साल की उम्र में मैंने स्टेज शो शुरू कर दिए। और फिर उन्होंने देखा कि ये तो आर्टिस्ट है, तो उन्होंने भी मुझे प्रोत्साहित किया और मुझे अच्छा पॉलिश किया।
जी।
मेरे पिताजी तो आज भी जब स्टेज पर गाते हैं तो लोग उनको स्टैंडिंग ओवेशन देते हैं, बहुत उनका अच्छा रिस्पॉन्स आता है उनको। पहली एल्बम आई थी उसकी यादों में।
गायन की जो आरंभिक शिक्षा दीक्षा होती है अगम साहब से ही आपने ली, अपने पिताजी से?
जी।
अच्छा, तो हमने सुना है कि बचपन में रफ़ी साहब के साथ आपने कोई गीत गाया था स्टेज पर, तो वो घटना क्या थी हमें जरा बताइए।
जी नहीं, बिल्कुल नहीं। मैंने बचपन में अपने पापा के साथ ही गाया था गाना। वो गाना रफ़ी साहब का था, आ, क्या हुआ तेरा वादा वो कसम वो इरादा।
अच्छा अच्छा। हम्म।
उस गाने में सुषमा श्रेष्ठा, जो आज पूर्णिमा के नाम से कहलाती हैं, उनका पोर्शन था उस गाने में, बच्चे का पोर्शन। वो मैं मैंने फर्स्ट टाइम स्टेज पर गाया था। उसके बाद वो गाना मैंने पूरा गाना शुरू कर दिया, मतलब पापा ने वो गाना गाना छोड़ दिया और मैंने वो गाना शुरू कर दिया, क्या हुआ तेरा वादा वो कसम वो इरादा। तो रफ़ी साहब को तो मैंने कभी देखा भी नहीं जिंदगी में।
पहला जो मौका मिला था आपको वो गाना कौन सा था और कितने साल की उम्र थी जब मतलब सबने जाना उस गाने को?
मेरा पहला गाना असल में मैंने उषा खन्ना जी के साथ में गाया था बम्बई में।
जी
उसके पहले मैं दिल्ली में बहुत सारे रिकॉर्डिंग्स कर चुका था, करीब सैकड़ों जिंगल्स और बहुत सारे सीरियल के गाने और वैसे टीवी के गाने।
जी।
अठासी नवासी में जब मैंने दिल्ली में रिकॉर्डिंग शुरू की, उस समय मेरी उम्र सोलह साल की थी और तब मैंने बहुत सारे गाने दिल्ली में गाए। उसके बाद फिर बॉम्बे आया, उषा खन्ना जी के साथ मैंने पहला गाना गाया, एक सीरियल था तलाश, ऋषिकेश मुखर्जी साहब का।
हम्म।
उसके बाद मैंने अमर उत्पल जी की म्यूजिक में आजा मेरी जान में गाए कुछ गाने, डमी में गाए थे। फिर उसके बाद गुलशन कुमार जी ने सुने सुने उसको। उसके बाद उन्होंने कहा कि इस सिंगर से एक सोलो गाना गवा बहुत बढ़िया सा। तो फिर उन्होंने एक गाना ओ आसमान वाली ज़मीं पर उतर के देख, फिल्म आजा मेरी जान में स्पेशली मेरे लिए बनवाया और उसे मैंने गाया। उसका बहुत बेहतरीन रिस्पॉन्स हुआ। उसके बाद से टी सीरीज में मुझे काम ज़्यादा शुरू हो गया मेरा। फिर अच्छा सिला दिया तूने मेरे प्यार का, इस गाने से लोगों ने मुझे पहली बार पहचाना और टीवी पर देखा।
बेवफा सनम फिल्म।
जी।
जी। अच्छा, कहते हैं सोनू जी कि किसी भी कलाकार के लिए पहले पहल गाना खास करके रिकॉर्डिंग के दिन बड़ा तनावपूर्ण होता है, तो क्या पहले रिकॉर्डिंग में आप ही नर्वस थे?
मैं बहुत नर्वस नहीं था। पहली रिकॉर्डिंग मैंने दिल्ली में की थी, एक एल्बम था father and son one by one, अपने पिताजी के साथ में। तो मैं इस समय उस उस एल्बम में, में मुझे गाना गाना था याद ना जाए बीते दिनों की, रफ़ी साहब का जो गाना है, वो गाना मुझे अच्छी तरह आता था और मैं भी बहुत उत्सुक था रिकॉर्डिंग माइक को फेस करने के लिए।
जी।
तो मैं नर्वस नहीं था, मुझे पता था कि मैं ठीक आ जाऊंगा, मुझे इतना कॉन्फिडेंस था।
अच्छा, कैसे आपने दिल्ली से मुंबई तक का सफर कैसे तय किया, कैसे आना हुआ?
वही जैसे कहा मैंने आपको, नवासी में मैंने पहली बार सोलह की उम्र में वहाँ पर रिकॉर्डिंग की थी और उसके बाद करते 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 इक्यानवे, दो साल तक मैंने दिल्ली में खूब काम किया। और उसके बाद सितंबर में मैं और मेरे पिताजी बम्बई आए संघर्ष करने के लिए, गायक बनने के लिए। और तब पॉप म्यूजिक था नहीं, इसलिए प्लेबैक सिंगिंग ही एक जरिया था। तो मुश्किल जरिए को चुना हम लोगों ने और प्लेबैक सिंगर बनने के लिए जब बॉम्बे आए तो दर दर भटके, ऑफिस दर ऑफिस लोगों से मिले, कई लोगों की कई तरह की बातें सुनी, उनके बात बेबात की सलाह मशवरे <laughs> सुने और सुनना पड़ता था, क्या करें क्योंकि कोई था नहीं हमारे ऊपर गार्डियन।
जी।
तो मैं मेरे पिताजी ने मिलकर ये स्ट्रगल शुरू की।
अच्छा, शुरुआत आपका भी संघर्ष में बीता, तो कुछ संघर्ष की बातें याद आती हैं आज?
हमेशा याद रखता हूँ मैं। मुझे याद है मैंने दो तीन गाने गाए थे, टी सीरीज में ही गाए थे, तब गुलशन कुमार जी से मेरी भेंट नहीं हुई थी।
जी।
तो वो गाने मुझे बड़ी उम्मीद थी कि वो रह जाएंगे, आ, मतलब वो रखे जाएंगे, लेकिन लोगों ने, सबने बोला कि अच्छे हैं। मैं दो तीन महीने बाद जब मैं वापस बॉम्बे आया दिल्ली से कुछ समय के बाद में, तो मुझे पता चला कि वो गाने नहीं थे, रहे नहीं थे। तो मैं बहुत दुखी हुआ था और मैं इनफैक्ट रोने लगा था एक स्टूडियो में, क्योंकि मैं उम्र में तब छोटा ही था, तो अंदर से मैं थोड़ा सा टूट गया था कि अब मेरा पता नहीं क्या होगा, इतना मुश्किल से मैंने गाने गाए और वो गाने भी नहीं रखे गए। ऐसी कई घटनाएं होती हैं जो इंसान को याद रहती हैं।
और वो उदासी शायद आपकी झोली में इतनी सारी कामयाबी आज दे गया है ना, हम तो यही चाहते हैं।
वो उदासी मेरे झोली में बहुत सारी खुशियां दे गई, क्योंकि आज जब कोई मेरे साथ कुछ अगर बुरा भी होता है या कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम प्लान करते हैं वो नहीं होती, तो मैं हमेशा उन बुरे दिनों को याद करता हूँ, सोचता हूँ कि चलो इतना तो मिल गया कम से कम, कि अब कंप्लेन करने का कोई हक नहीं बनता हमें।
जी।
चाहे वो क्रिटिक्स हों, प्रेस हो या हमारे म्यूजिक इंडस्ट्री के लोग, सब कहते हैं बड़ा ठंडा शो है, क्लासिकल में क्यों शो कर रहे हो, कुछ एंटरटेनमेंट करो, थोड़ा एनर्जी लाओ शो पे, थोड़ा लोगों लोगों से मजाक करो, थोड़ा अंताक्षरी टाइप कुछ करो।
जी। जी।
तो हम सोचते थे कि कमाल है, भारत में बड़ी बड़ी बातें होती हैं, संगीत मिट्टी मिट्टी में है और राग रागिनियों की बातें, गंधर्वों की बातें करते हैं, और अगर क्लासिकल पे या सेमी क्लासिकल पे कोई शो शुरू किया है तो उसके लिए इतना क्रिटिसिज्म। वही प्रेस जो बड़ी बड़ी बातें करती हैं कि आज के संगीत मर चुका है, तो रिस्क एलिमेंट तो था ही, पर क्या है, अपने आप को इंस्पायर करते रहना पड़ता है, क्योंकि लोग आपके इर्द गिर्द जो हैं वो आपको कभी इंस्पायर नहीं करते, वो तभी आपको इंस्पायर करते हैं जब आपको इंस्पिरेशन की जरूरत नहीं पड़ती, जब आप आगे कामयाब हो चुके होते हो, जब उनको पता होता है कि हमारे बिना कामयाब है, तो वो आपको इंस्पायर करते हैं, शामिल बाजे की तरह।
जी।
तो हमें यही लगा था कि शायद ये शो लोगों को इतना पसंद नहीं आएगा, पर हमारी हिम्मत जो थी वो साथ में चल रही थी। आहिस्ता आहिस्ता लोगों ने अच्छी चीज़ को परखा, यूज टू हो गए इस प्रोग्राम के। हमने भी आहिस्ता आहिस्ता उसमें नए नए राउंड्स डाल डाल के, अच्छी अच्छी बातें करके, अच्छे अच्छे स्पेशल्स करके लोगों को कुछ अच्छी चीज़ें दी। तो आहिस्ता आहिस्ता लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया शो को और वो इतना बड़ा हिट बन गया कि म्यूजिकल हिस्ट्री में उसका नाम हमेशा फेमस रहेगा।
अच्छा, इस शो का आपके करियर पर कुछ असर पड़ा? क्या अहमियत थी आपके करियर के लिए?
इस शो का शुरुआती असर ये था कि लोगों ने मुझे जा, जानना शुरू कर दिया बहुत, लेकिन संगीतकारों ने और बाकी लोगों ने मुझे इतना काम नहीं दिया क्योंकि उनको ये लगा था कि शायद ये शो एक दो साल चलेगा, उसके बाद ये वापस आ जाएगा अपनी असलियत पे, काम मांगना शुरू कर देगा फिर से और वापस इसको। ये लाइन ही ऐसी है, इस लाइन में क्या होता है कि आहिस्ता आहिस्ता ही आदमी को अपना मार्क बनाना पड़ता है, क्योंकि पहले लोग मजाक उड़ाते हैं, सेकंड क्रिटिसाइज करते हैं, थर्ड में फिर वो एक्सेप्ट कर लेते हैं।
जी।
तो संगीतकारों ने भी आहिस्ता आहिस्ता ही इस चीज़ को एक्सेप्ट किया। मुझे पहले काम नहीं मिलता था, उसके बाद सत्तानवे में संदेसे आते जब आया, अनु मलिक जी का संगीतबद्ध था जो मैंने पचानवे में गाया था, इनफैक्ट सारेगामा के पहले गाया था संदेसे आते मैंने।
जी।
वो जब बॉर्डर फिल्म आई, उसके बाद परदेश का ये दिल दीवाना गाना आया, सुभाष घई जी के की फिल्म थी और नदीम श्रवण का संगीत था।
जी।
उन गानों के बाद लोगों को लगा कि अरे ये तो है, ये सीरियस सिंगर है, ये प्लेबैक में इसका काम चल सकता है, दोनों तरह के गाने गाता है, देशभक्ति के इमोशनल गाने भी गा सकता है और परदेश जैसे न्यू एज गाने भी गा सकता है। फिर मेरा काम आहिस्ता आहिस्ता शुरू हुआ।
तो सोनू जी, इस गाने की रिकॉर्डिंग से जुड़ी कोई घटना आपको याद आती है?
ये गाना बहुत लंबा गाना था, लिखा बहुत लंबा था, जावेद जी ने बहुत बेहतरीन लिखा है और अनु मलिक जी ने उसके साथ पूरा जस्टिस किया इतने लंबे गाने को कंपोज करके, उसमें जान डाल के, और अपनी तरह का पहला गाना था।
जी।
इसके बाद बहुत सारे देशभक्ति के गाने बने, लेकिन ऐसा गाना अभी तक एक भी नहीं बन पाया।
जी।
और ये हमारा सौभाग्य है और बहुत बड़ा फेवर है जे पी दत्ता साहब का, अनु मलिक जी का, जिनकी वजह से ये गाना मुझे मिला और इस गाने से मुझे बहुत फ़ायदा हुआ। उसके गाने के दौरान हम लोग एकदम, मैं और रूप कुमार राठौर जी एकदम अलर्ट थे, we were on our toes. और हालांकि मुझे ज़रा मुश्किल नहीं उस गाने को गाते हुए, ये गाना मेरे स्टाइल का था क्योंकि रफ़ी साहब को इतना सुना है, लता जी वगैरह को इतना हमने माना है कि ये गाना मुझे इतना मुश्किल नहीं लगा था, पर इतना अच्छा गाना बहुत ही कम ज़िंदगी में आता है।
जी। जी।
तो इस गाने के साथ आज भी मुझे याद है कि किस तरह से स्टूडियो में हम रिकॉर्डिंग कर रहे थे, जे पी साहब सामने बैठे हुए थे, जावेद अख्तर जी, अनु मलिक जी सामने कंडक्ट कर रहे थे। Beautiful memories of this song.
सुना है कि उसमें काफी इमोशनल हो गए थे आप लोग और स्टूडियो के दौरान ऐसा कुछ हुआ था क्या? ऐसा कोई वाकया?
आ, वो लोग हुए होंगे, मैं इमोशनल नहीं हुआ था क्योंकि मैं, मेरे लिए तो वो गाना एक टास्क था और मैं इमोशंस कभी भी व्यक्त नहीं करता ज़्यादा।
जी। चुनौती थी।
मैं हमेशा कहता हूँ कि मैं रोता नहीं हूँ ज़्यादा। मैं रोता हूँ तो कभी कभी चुपचाप अगर फिल्म देख रहा हूँ तो होता हूँ तो मुझे आंखों में आंसू आ जाएंगे, अगर वो भी आ, किसी और की बात पे। मैं अपने पे नहीं रोता, ना ही मुझे कोई ऐसा नहीं है कि मैं ये बोल के बहुत बड़ा आर्टिस्ट साबित करना चाहता हूँ अपने आप को कि मैं गानों के दौरान रो देता हूँ, आंखों में आंसू आ जाते हैं, मुझे अपनी माँ की याद आ जाती है या मुझे नहीं आती मुझे किसी की याद। मैं गाने को टास्क की तरह लेता हूँ। हर गाना मेरे लिए एक चैलेंज होता है। मुझे उस हीरो की भावना को व्यक्त करना, ना कि ना कि अपनी भावना को व्यक्त करना है। तो गाने के दौरान मैं कोई इमोशनल नहीं हुआ था, लेकिन हाँ, वेरी ऑनेस्टली मैं मेरे लिए गाना एक चैलेंज होता है और उस चैलेंज को मैं पूरा करके खुश होता हूँ बजाय इमोशनल होने के।
वाह, बहुत अच्छा लगा। अच्छा, बात चल रही थी अपनी कुछ देशभक्ति गीतों की भी बात कर रहे थे, बॉर्डर की, तो हम कुछ और देशभक्ति गीतों की बात करते हैं। The legend of Bhagat Singh में आपने बहुत ही अच्छा मशहूर नगमा गाया था, ऊर्जा भरे देशभक्ति गीत हैं, खासतौर से जो मेरा रंग दे बसंती चोला, ये काफी हिट हुआ था और ए आर रहमान साहब का संगीत है। तो उनके साथ काम का अनुभव आपका कैसा रहा है और वो उस गीत की रिकॉर्डिंग के बारे में कुछ आपको याद आता है तो बताइए हमें।
ए आर रहमान के साथ काम करना एक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस होता है, क्योंकि वो ज़्यादा सिंगर्स को तंग नहीं करते। वो एक ट्यून बना देते हैं बेसिक, उसके बाद उस सिंगर को उस पर काम करने का पूरा मौका देते हैं, पूरी छूट देते हैं और बड़े अच्छे इंसान हैं वो। तो उनके साथ जब मैं काम करता हूँ तो मैं गाता रहता हूँ बिना रोके, ना वो रोकते ना मैं रुकता हूँ, कंटिन्यूस गाता रहता हूँ। तो उनको उसके बाद में जो टेक पसंद आता है उसको रख लेते हैं और उससे उससे गाना बना लेते हैं। काफ़ी गुणी इंसान हैं। और लेजेंड ऑफ भगत सिंह का जो गाना, जैसे मैंने आपको कहा, ये गाना बहुत ही यादगार गानों में से मेरा एक है, मेरे दिल को बहुत प्रिय है ये गाना।
जी।
गायकी के हिसाब से मेरा रंग दे बसंती चोला ज़्यादा डिफिकल्ट गाना है। एक गायक के तौर पे अगर कहूँ तो उस गाने को शायद मैं सोच रहा था कि उसे कोई राष्ट्रीय एप्रिसिएशन भी मिलेगा। वो गाना वाकई में बहुत अच्छा बनाया भी गया है, बहुत अच्छा मेरे हिसाब से मैंने उसे गाया भी काफ़ी समझदारी से गाया है।
अच्छा, आप बड़े व्यापक रेंज के गायक हैं, यानी आपकी आवाज़ की रेंज काफ़ी ऊंची है, ये सब लोग इसको स्वीकार करते हैं, और ए आर रहमान भी काफ़ी व्यापक रेंज के संगीतकार हैं, तो आपने ढेर सारी फिल्में उनके साथ की हैं, कहाँ से ये सिलसिला शुरू हुआ था?
हमने पहली बार काम किया था फिल्म दौड़ में। एक गाना था शब्बा शब्बा हाय रब्बा होने लगा है नशा मुझको होते ही शाम। इस गाने में मुझे पहली बार ए आर रहमान के साथ काम करने का मौका मिला था और उसके बाद एक से एक गाने गाए उनके मैंने, चाहे वो जीन्स में हो, तमिल में गाने गाए थे मैंने उनके लिए। उसके बाद ताल में, सतरंगी रे फिल्म दिल से में जो था गाना वो गाया, और फिर तो मैंने उनके लिए अनेकों गाने गाए काफ़ी।
अच्छा, एक गाना आपने लता जी के साथ गाया था, वन टू का फोर, तो कैसा था वो दिन?
जी हाँ, वो गाना बहुत अच्छा था। मुझे अभी तक याद है कि वो गाना मैंने अप्रैल फूल के दिन गाया था नाइनटीन नाइंटी नाइन में, फर्स्ट अप्रैल।
जी। जी।
लता जी के साथ में पहली बार गाया। उनके साथ खड़े होकर नहीं गाया, लेकिन वो मुझसे पहले गा रही थी और मैं वहाँ रात को पहुँचा। बॉम्बे में ही रिकॉर्डिंग हुई थी, रहमान तब बॉम्बे आए हुए थे। लता जी को मैंने देखा गाते हुए। उसके बाद जब वो मुझसे मिली तो मुझे देख के कहती हैं कि आपने एक बार तलत महमूद जी का गाना गाया था सारे गामा में, वो मुझे बहुत पसंद आया था, उनके अंदाज में उन्होंने मुझे कहा। फिर उसके बाद कहती हैं आप गाइए मैं आपको सुनूंगी। खैर उसके बाद थोड़ा देर हो गई तो फिर उनको जाना पड़ा, लेकिन उनसे मिलना बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस था। पहली बार उनसे मेरी भेंट हुई थी उस समय।
अच्छा सोनू जी, बात चल रही थी ए आर रहमान के संगीत की, है ना? तो फिल्म दिल से का जो गाना है तू ही तू सतरंगी रे, काफी हाई नोट का गाना है, इसके बारे में कुछ बताना चाहेंगे? कुछ याद आता है?
सतरंगी रे गाना जो मैंने जब इनके साथ गाया था रहमान के साथ में, ये गाना अपने आप में एक अलग ही गाना बनाया, हर अंतरा अलग अलग ट्यून में एक्सप्रेशंस, गुलजार साहब ने लिखा भी बहुत अच्छा। तो जब उनके साथ मैं काम कर रहा था तो एक जगह पर जाकर मुझे थोड़ा तकलीफ होने लगी गाते हुए, वो था आखिरी अंतरे के पहले एक आलाप आता है, आ, मुझे मौत की गोद में सोने दे, इस जगह पर मुझे तकलीफ होने लगी क्योंकि तब तक मैं पूरा गाना गा चुका था और रात के दो तीन बजे थे उस समय, तो गला मेरा थक गया था। फिर आधा घंटा मैंने ब्रेक लिया, बाहर गया, मैंने अपने उस्ताद गुलाम मुस्तफ़ा खान साहब का बताया हुआ एक रियाज का तरीका आधा घंटा किया और उसके बाद मैं गा सका।
अच्छा सोनू जी, फिल्म साथिया के टाइटल सॉन्ग की हम बात करें तो मेरी बड़े दिन से जानने की ये तमन्ना थी कि ये जो नशीली आवाज का जादू है, हया की लाली खिलती रहे, खास तौर से ये जो लाइन है, तो ये जो अदायगी है ये संगीतकार का निर्देशन है या फिर आपकी अदायगी है, आपकी आवाज का जादू है?
दोनों ही कह सकते हैं, क्योंकि ये गाना मुझे अभी तक याद है, गुलजार साहब ने जब लिखा था तो उन्होंने मुझे फ़ोन किया और कहा कि सोनू जी आप ज़रा मेरे पास मेरे घर पे आ सकते हैं, क्योंकि ये गाना मुझसे इस ट्यून पे फिट नहीं हो रहा, <laughs> क्योंकि ये असल में एक तमिल गाना था जो रहमान पहले बना चुके थे, जिसे हरिहरन जी ने गाया था तमिल में।
जी। जी।
तो वो वर्ड्स उसके गुलजार साहब को डालने थे, उसमें फिट करने थे, उन्होंने लिखे। तो फिर मैं उनके घर पे गया, वहाँ उनके साथ बैठा और इस गाने को उनकी ट्यून उस ट्यून में डाला मैंने, किस तरीके से गाना है, किस तरीके से उसमें फिट करना है। फिर गुलजार गुलजार साहब ने मुझे अपनी एक पुस्तक भेंट स्वरूप दी। अच्छी तरीके से उस इस गाने की शुरुआत हुई। फिर वहाँ हम लोग मद्रास में गए, वहाँ हम लोगों ने इस गाने को रिकॉर्ड किया। जैसे मैंने कहा कि रहमान ज़्यादा फोर्स नहीं करते किसी को कि आप ये करो, मेरे जैसे तरह गाओ, तो उनके साथ काम करो तो अपना दिखाने का बहुत मौका मिलता है। और यही मेरे ख्याल से उनका प्लस पॉइंट है कि वो सिंगर से उसका बेस्ट निकालते हैं, बजाय कि हर सिंगर को अपने जैसा गवाने के। तो मैंने इस गाने को अपनी तरह से गाया है, तो रहमान ने मुझे खुली छूट दी। और जब गाते हुए तो कुछ ना कुछ चीज़ें दिमाग में आती हैं, वो भी कहते हैं कि इसमें कुछ ऐसा किया जाए तो कैसा रहेगा, वैसे किया जाए तो कैसा रहेगा। तो इनपुट्स जब आपस में मिलते हैं तो एक अच्छा गाना बनता है। तो दोनों का ही इसमें योगदान रहता है, उनका भी, मेरा भी, गुलजार साहब का भी।
अच्छा, ए आर रहमान के काम करने का तरीका बड़ा अच्छा है आपने बताया, लेकिन ये सुना है कि वो आधी रात को रिकॉर्डिंग करते हैं बारह बजे, तो उससे कोई तकलीफ तो नहीं होती?
गायक को कभी कभी तकलीफ हो जाती है क्योंकि रात का टाइम बहुत ज़्यादा लेट नाइट हो जाए तो आवाज़ में वो रेशम नहीं रहता जो दिन के समय रहता है।
जी, थक भी जाती है।
लेकिन क्योंकि अब ज़्यादातर सिंगर यूज्ड टू हो गए हैं इस प्रैक्टिस के, तो बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। रहमान दिन में सोते हैं और रात में थोड़ा ज़्यादा काम करते हैं, तो उनकी प्रैक्टिस ऐसी है तो हम सबको कभी कभी यूज्ड टू हो जाते हैं।
अच्छा सोनू जी, अब थोड़ा आपके अभिनय की बातें हम करते हैं। बचपन से ही आपने अभिनय शुरू किया था, मतलब बहुत छोटे थे तब शायद आपने किसी फिल्म में काम किया था, तो वो कौन सी फिल्म थी, याद है क्या आपको?
अस्सी से लेकर तिरासी तक मैंने कुछ फिल्मों में काम किया था। कामचोर में राकेश रोशन जी का भतीजा था मैं। उस्तादी उस्ताद से हमसे ज़माना में मिथुन चक्रवर्ती जी का बचपन का रोल मैंने किया था।
जी।
बेताब में मैंने सनी देओल का बचपन का रोल किया था।
जी।
और कृष्णा कृष्णा सच्ची इबादत में मैंने काम किया था एज चाइल्ड आर्टिस्ट। वो सब मेरे एक्सपीरियंसेस थे। लेकिन हाँ, फिल्मों में काम किया मैंने बड़े होकर, जानी दुश्मन फर्स्ट टाइम, उसके बाद काश आप हमारे होते।
अच्छा, अभिनय का जो निखार होता है गानों में भी काम आता है क्या? जैसे ताल फिल्म का गाना इमली से खट्टा इश्क है, जैसे परदेस का वो गाना ये दिल दीवाना, तो वो सब जो अभिनय सीखा है आपने वो गानों में काम आता है?
मेरे ख्याल से गाना अभिनय में मेरे काम आएगा आगे चल के, क्योंकि गाने की एक्सप्रेशंस, अभी तो मैं इतना बड़ा अभिनेता नहीं कहलाया जा सकता, तो इसलिए अभी तक तो यही कह सकता हूँ कि गाने ने मुझे मदद की है।
जी।
स्ट्रेटेजिकली गाने और अभिनय में रियाज एक ही है, लेकिन दुनिया अलग है, दोनों की विचारधाराएं अलग हैं। एक एक में आवाज़ से अभिव्यक्त करना है और एक से अपनी भाव भंगिमाओं से अभिव्यक्त करना है, तो दुनिया अलग अलग है, तो अभी दोनों को जोड़ा नहीं जा सकता। ये ज़रूरी नहीं है कि जो बहुत अच्छा एक्टर हो वो बहुत अच्छा गा भी सकता है, या जो बहुत अच्छा गाता हो वो बहुत अच्छी एक्टिंग भी कर सकता है, ये कोई ज़रूरी नहीं है। हाँ, अगर सेंसिबली सोचा जाए और उसको लॉजिक को समझा जाए तो दोनों का रियाज जो है वो एक ही तरह से शुरू होता है और एक ही जगह पर ख़त्म होता है, बस दो दुनिया अलग अलग है।
जी। अच्छा, क्या ज्यादा चुनौतीपूर्ण लगता है, अभिनय या गाना?
इस समय गाना ज़्यादा चुनौतीपूर्ण है, तो बहुत कुछ करने को है, बहुत कुछ किया जा सकता है। गाना जो है वो बहुत समय से गा रहा हूँ, तो इनोवेशंस बहुत सारे किए हैं। जैसे संदेश आते में अलग आवाज़ थी, ये दिल दीवाना में अलग आवाज़ थी, सतरंगी रे में अलग स्टाइल था, इकल्ले भैये निकल्ले भैये समल्ले भैये रे जो गाना था उसमें मेरा अलग स्टाइल था, what is mobile number में अलग स्टाइल था।
जी।
फिर कवाली चाहे सरफरोश की हो या रोमांटिक सा गाना सूरज हो मध्यम, ये फिलोसॉफिक गाना कल होना हो, तो इस तरह के जो गाने हैं, अब इतने मैंने तरह तरह की विविध आवाज़ों में गा चुका हूँ, स्टाइल में गा चुका हूँ कि हर रोज़ नया कुछ प्रयोग करना वो ज़्यादा चुनौतीपूर्ण है। अभिनय तो अभी शुरू किया है तो बहुत कुछ करने का, तो उसमें इतनी बड़ी चुनौती है नहीं मेरे लिए। गायन में ज़्यादा चुनौती है क्योंकि गायन में बहुत कुछ प्रयोग ऑलरेडी कर चुका हूँ और लोगों को और भी कुछ चाहिए होता नया मुझसे खासतौर से, क्योंकि उनको उम्मीद है कि ये कुछ ना कुछ नया करता रहेगा।
अच्छा, पांच ऐसे आपके गाए हुए गाने जो आपके दिल के करीब हैं, आपके पसंदीदा हैं।
आ, मुश्किल सवाल है, पांच अचानक सहसा ही ढूंढ जाना ढूंढ लेना मुश्किल है।
<laughs> दस बताएंगे तो भी चलेगा। <laughs> हालांकि मुश्किल जरूर होता है गायक के लिए, लेकिन फिर भी कुछ गाने जो आपके दिल के करीब होते हैं।
एक गाना था फिल्म पापा कहते हैं मैं, मुझसे नाराज हो तो हो जाओ, ये गाना मुझे बहुत पसंद है। फिर मुझे रात दिन बस मुझे चाहती हो फिल्म संघर्ष, फिर फिल्म वास्तव में गाना था मेरी दुनिया है तुझ में कहीं, दोनों गाने मुझे बहुत पसंद है। फिर जिंदगी मौत ना बन जाए संभालो यारो, सरफरोश की कव्वाली थी, वो मुझे बहुत पसंद है।
जी जी।
तेरा जादू चल गया फिल्म का टाइटल सॉन्ग और ऐ चांद तेरी चांदनी की कसम, वो गाना भी मुझे बहुत पसंद है। और बहुत सारे गाने जो मैंने जो सुना चुका हूँ आपको ऑलरेडी, सूरज हो मध्यम, कल हो ना हो, हाँ तन्हाई जो गाना था फिल्म दिल चाहता है का, वो मुझे बड़ा पसंद है।
जी। सोनू जी, अब जरा आपके व्यक्तिगत जीवन में हम घुसपैठ करते हैं। अपने विवाह के बारे में आप बताइए कि क्या आपका प्रेम विवाह था?
जी हाँ, प्रेम विवाह था। उन्नीस सौ पचानवे में हम पहली बार मिले और दो हज़ार दो में हम लोगों ने शादी की।
जी। अच्छा, आप अपनी सफलता का श्रेय किसे देते हैं?
मैं अपनी सफलता का श्रेय, कुछ लोग कहते हैं भाग्य को, कोई कहता है भगवान को, कोई कहता है माता पिता को, कोई कहता है गुरु को। मैं एक बहुत अजीब सी स्टेटमेंट देने जा रहा हूँ। मैं अपनी सफलता का श्रेय अपने आप को देता हूँ, क्योंकि कितना भी अच्छा गुरु हो, कितने भी अच्छे माँ बाप हों, कितने भी अच्छी किस्मत हो, कुछ भी हो, अगर आदमी के अंदर खुद जज्बा ना हो कुछ करने का या कुछ अचीव करने का, सीखने का, अगर हम अपने से बड़ों की, हमारा गुरु कितना भी बड़ा महापंडित हो, हम उसकी किसी बताई हुई बात को ऐसा समझे कि अरे ठीक है वो करता होगा तो मैं जरूर थोड़ी मैं भी करूं, तो कभी आगे नहीं बढ़ सकता इंसान। मैं इतना रिसेप्टिव हूँ कि मैं ऑर्डिनरी से ऑर्डिनरी इंसान के अंदर अच्छाइयाँ देखता हूँ, उससे कुछ सीखने की कोशिश करता हूँ। भगवान करे मेरे अंदर कभी, मेरे अंदर से कभी जज्बा जाए ना। और मुझे लोगों की बुराइयां निकालने से ज़्यादा उनकी अच्छाइयाँ ढूंढने में मज़ा आता है। ऐसा क्या होगा इस इंसान की आवाज़ में कि उनका गाना सुपरहिट हुआ और उन्होंने जो भी किया, क्या होगा? तो ज़रूरी नहीं कि Kamaal Khan has to be India's number one singer, लेकिन उनके गाना तो हिट हुआ तो कुछ ना कुछ उनमें अच्छा होगा। लकी अली में कुछ ना कुछ तो अच्छा होगा कि जो उनके गाने अच्छे लगते हैं लोगों को। आदमी पॉजिटिव अगर रहे, लोगों की इज्जत करना सीखे। हाँ, विषमताएं और जिसे लक फैक्टर है, मैं कोई इस बारे में विधाता नहीं हूं कि मैं आपको बता दूं कि लक इस दुनिया में एग्जिस्ट करती है या नहीं करती। मैं तो उतना ही जानता हूं जितना आप जानते हैं लक और भाग्य के बारे में। ना हम क्लेम कर सकते हैं कि वो है, ना हम क्लेम कर सकते हैं कि वो लक नहीं है। हम तो कुछ जानते ही नहीं इस बारे में। तो जिस बारे में जानते ही नहीं उस बारे में क्लेम्स करना ही बेकार है। तो मैं ये समझता हूँ कि किस्मत पे सब चीज़ रिस्पॉन्सिबिलिटी डालना, अपने फेलियर की, अपने सक्सेस की, सफलता की या अपने असफलता की, उससे अच्छा आदमी खुद रिस्पॉन्सिबिलिटी ले।
शुक्रिया बहुत बहुत सोनू जी, आपने हमें इतना सारा वक्त दिया। अभी बहुत सारी बातें ऐसा लग रहा है कि अधूरी हैं, लेकिन फिर कभी आपसे जरूर मुलाकात करेंगे।
धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।
फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार।